हाय गाइस, आज neckbands के बारे में बात करेंगे और ये जितने भी neckband है ना फ्लिपकार्ट और अमेज़न से मैंने ऑर्डर करे हैं और ये आप लोग सबसे ज़्यादा खरीद रहे थे, इनकी रेटिंग बहुत ज़्यादा थी, पॉपुलर थे। आज मैं इन सबको टेस्ट करूंगा, फिर रैंकिंग क्रिएट करूंगा, क्या वर्स्ट है क्या बेस्ट है। तो आज आपको best neckband मिलेगा हज़ार रुपए के नीचे। तो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, मेरा नाम है संचित, चैनल का नाम है techbar. ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूं, आप सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। तो मैंने यहाँ पर पूरी रैंकिंग तो क्रिएट कर ली है, दस के दसों को टेस्ट करना डिफिकल्ट तो था, लेकिन मैंने highest priority as usual sound को रखी है। और इस बार है ना बहुत सारे सॉन्ग सुने हमने अलग अलग तरीके के, कोई जो बेस हैवी गाने होते हैं, फिर हमने कुछ वोकल टेस्टिंग के लिए कुछ पॉडकास्ट सुने, तब जाके ये रैंकिंग क्रिएट करी है। और साउंड हमेशा प्रायोरिटी रहेगी। तो इसी बात पे मैं आपको नंबर टेन से मिलाता हूँ। ये ना Amazon Basics की तरफ से आते हैं। मुझे लगा था यार अमेजोन का सामान बहुत अच्छा होता है, तो चलो ये भी ट्राई कर लेते हैं। मैंने नौ सौ रुपये के खरीदे हैं और इनकी मैग्नेट भी बहुत बुरी है जो यहाँ पर ईयरफोन्स के राउंड होती है। और पता है जो TWS है ना, ये काफी थिक भी है, इनफैक्ट ये हैवी भी है, मतलब अनकंफर्टेबल मैं इनको बोल सकता हूँ। और अगर मैं स्ट्रेट अपना ओपिनियन बताऊँ ना, ये मेरे हिसाब से अच्छे साउंड नहीं करते, ओवर पावर करता है बेस इसके पूरे हेडफोन्स के साउंड सिग्नेचर को, मतलब ना आपको वोकल सुनाई देते हैं ना ही आपको ट्रेबल समझ में आएंगे, मेरे हिसाब से अच्छे नहीं है। नंबर नाइन पे ये आते हैं Boult pro bass audio curve इनका नाम है, नौ सौ रुपए के मैंने खरीदे। इन जनरल बताऊं ना तो ये neckband ठीक है डिजाइन वगैरह देख के, लेकिन है ना इसका साउंड सिग्नेचर मेरे को बहुत बुरा लगा। रीजन बीइंग कि यहाँ पर सेपरेशन नहीं है। इनफैक्ट इसकी जो मिड टोन्स है ना एकदम फ्लैट चले जाते हैं और बेस ओवर पावर करता है, एक बुरा साउंड सिग्नेचर की क्रिएट करता है। अब नंबर एट पे ना मीवी की तरफ से कॉलर फ्लैश इनका नाम है, नौ सौ रुपए के मैंने खरीदे। सच बता रहा हूँ, छोटी छोटी बहुत सारी कमियां है कि यहाँ पर वीक मैग्नेट्स देखने में मिलती है, तो ये अच्छी चीज नहीं है। In fact I P X four rating के साथ आ रहा है, बट ह्यूज प्रॉब्लम ये है कि ये neckband जो है माइक्रो यूएसबी से चार्ज होता है और सारे टाइप सी जा चुके हैं यार, ये चीज अच्छी नहीं है। और अगर ये अच्छे साउंड करते हैं ना, एक बार कोई फीचर वाला पार्ट में साइड में रख देता, लेकिन इनका साउंड सिग्नेचर भी ना ऐसा है कि मतलब होलो सा साउंड करते हैं ये, मतलब फुल साउंड नहीं है इनकी, ओवरऑल एक अच्छा प्रोडक्ट नहीं लगा। अब नंबर सेवन की बात करते हैं, इनका नाम है पीट्रॉन टेंजेंट बीट और मैंने सात सौ रुपये खरीदे हैं एंड नो डाउट इसका कलर और इसका डिजाइन मुझे बहुत अच्छा लगा। पता है बहुत लाइट वेट भी है। वैसे ये neckband भी जो है I P X four rating के साथ आ रहा है, लेकिन जब मैंने इनको सुना गाइस तो यहाँ पर ना सेपरेशन तो बुरी थी, इनफैक्ट ये वोकल भी ढंग से प्रोसेस नहीं कर पाता और बेस तो मैं बिलो एवरेज बोलूंगा, तो मतलब बिलो एवरेज साउंड सिग्नेचर है, तो इसलिए इतना नीचे रैंक किया है। वैसे वीडियो पसंद आ रही है तो नीचे लाइक बटन पर आप क्लिक कर सकते हो। अब नंबर सिक्स की बात करते हैं, Boult Audio EQ charge इनका नाम है, मैंने हजार रुपए खरीदे, तो एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी ऊपर थी। पता है प्रॉब्लम क्या है कि Boult Audio जो है ना इन neckband को लेके बहुत बड़े बड़े क्लेम कर रहा है। कभी ये कहते हैं कि ई एन सी एन के अंदर, फिर मैंने उसको टेस्ट करा तो वो इतना अच्छा नहीं वर्क करता। इनफैक्ट ब्रांड ने जो है बहुत बड़े ड्राइवर्स इसके अंदर क्लेम करे जिससे अच्छा साउंड आएगा, रिच बेस आएगा। जब मैंने इनको ट्राई करा तो यार सारे फॉल्स से क्लेम लगे मुझे मेरे ओपिनियन के हिसाब से, क्योंकि देखो इनमें ना क्लैरिटी इशू है, मतलब जितने भी ये बजट कैटेगरी के neckband है ना, मैं आपको जो भी बता रहा हूँ, इन सब में ना बेस जो है ओवर पावर कर देता है और क्लैरिटी इश्यूज आ जाते हैं, तो इसलिए ये भी रिकमेंडेड नहीं है। खैर नंबर फाइव की बात करते हैं, नॉइज नर्व प्रो है ये, मैंने इसको जो है नौ सौ रुपए के आसपास खरीदा है। इन neckband की इंटरेस्टिंग बात पता क्या है, ब्रांड ने क्लेम किया है अप टू थर्टी फाइव आवर्स का प्ले टाइम। मुझे ये चीज काफी बड़ा नंबर लगा, तो ये चीज अच्छी है।
In fact I P X five rating भी और ब्लूटूथ 5.2 है ये, सब कुछ लाइक ओके है। इनफैक्ट ये जो पूरा प्रोडक्ट है ना, इसके अंदर हर एक चीज़ बिल्कुल ठीक अमाउंट की डाली हुई है, features और जो साउंड वगैरह होते हैं कि ये बहुत बोरिंग प्रोडक्ट हो जाता है। और सिमिलरली मैं इसके साउंड सिग्नेचर के लिए बोल सकता हूँ कि लाइक बोरिंग साउंड सिग्नेचर है, क्योंकि जो neckband number one, number two, number three पे रैंक कर रहे हैं ना, वो अपने प्राइस के हिसाब से अमेजिंग साउंड कर रहे हैं। तो मतलब ये मुझे ओके सा प्रोडक्ट लगा यार। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा अगर ये बहुत सस्ते में मिल रहे हैं तब खरीद लेना। खैर अब बात करते हैं नंबर फोर के बारे में। ये Truke yoga mystic है और ये मैंने हजार रुपए के खरीदे हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग बात इस neckband की ना, यहाँ पर डिस्प्ले होना है, परसेंटेज लिखा आता है कितनी बैटरी रिमेनिंग है, मुझे बहुत अच्छा लगा। और फन फैक्ट, Truke एक ऐसा ब्रांड है जो अपने TWS में भी बहुत अमेजिंग डिस्प्ले देता है और यहाँ पर उन्होंने neckband में भी दी है, तो ये एक्स्ट्रा एफर्ट्स के लिए सच में अप्रिशिएट करेंगे। वैसे ये जो neckband है ना, AAC कोडेक को सपोर्ट करता है और इसके अंदर 40 मिली सेकेंड की लो लेटेंसी है। लेकिन एक बहुत फिशी और वियर्ड बात यह है कि Truke का कहना है कि ये 50 घंटे चलेंगे। अब मुझे नहीं पता इन्होंने कैसे टेस्ट किया है, मुझे तो भाई फॉल्स क्लेम लग रहा है, क्योंकि मैंने इसमें जो थोड़ी देर गाने सुने थे और 80% हो गई थी बैटरी 100% से। वैसे इनके अंदर जो है I P X four rating है, बट ये डुअल पेयरिंग सपोर्ट करते हैं। बट जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि साउंड सबसे मेन चीज होती है, तो मेरे हिसाब से साउंड ठीक कर रहे हैं। जिनको भी बेस ज्यादा पसंद है वो इनकी तरफ देख सकता है। रीजन ये कि यहाँ पर जब इसके अंदर बेस आता है तो वोकल को कंप्रेस नहीं करते, बाकी इंस्ट्रूमेंट भी सुनाई देते हैं बेस के साथ, तो ये चीज मेरे को अच्छी लगी। और सिंपल वर्ड्स में बताऊं ना, इनका सेपरेशन जो है जितने भी अभी तक मैं neckband दिखाया ना उनसे बेटर लगा मुझे। बस साउंड के अंदर एक कमी है कि है ना हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम में ना मिड्स जो है थोड़े से मफल होने लग जाते हैं, तो वो मुझे कमी लगी। बट हाँ, बेस के लिए आप हंड्रेड परसेंट चेकआउट कर सकते हो। नंबर थ्री की बात करते हैं, Zebronics सिम्फनी इनका नाम है। मैंने आठ सौ रुपए खरीदे। वैसे इनका डिजाइन जो है ना बहुत बल्कि सा है और कोई भी आईपी रेटिंग मेंशन नहीं है, और ब्रांड क्लेम करता है बारह घंटे का बैटरी बैकअप और ढाई घंटे में फुल चार्ज होते हैं। वैसे जो neckband है डुअल पेयरिंग सपोर्ट करता है। देखो फैक्ट ये है कि ये जो neckband है ना features के मामले में थोड़ा सा लैक करता है, इतने ज्यादा features नहीं है, लेकिन इसका साउंड मुझे पसंद आया है। ओवरऑल एक बैलेंस साउंड ये क्रिएट कर पाता है, इसमें बेस भी अच्छा है। इनफैक्ट अगर आप हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे सुनोगे कोई डिस्टॉर्शन नहीं है, इनफैक्ट आप गाने इंजॉय करोगे इनके अंदर। तो ये मुझे इसकी खास बात लगी है, साउंड अच्छा है चाहे सेपरेशन देख के भी चलूं तो। I repeat, अगर मैं साउंड देखते हुए चलूं तो मेरे हिसाब से आप इनको खरीद सकते हो। और अब बात कर लेते हैं टॉप टू के बारे में। और ये जो दो neckband मैं आपको दिखाने वाला हूँ, नंबर वन और नंबर टू रैंकिंग वाले, अब इन्हें डिपेंड करता है कि आप कैसे यूजर हो। मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि नंबर टू पे ना ये Dizo की तरफ से आते हैं, इनका नाम है Dizo wireless active, और मैंने ये हजार रुपए खरीदे हैं। और मैं आपको बता सकता हूँ कि अगर आप स्लो गाने सुनते हो या फिर ज्यादा इंटरव्यू देखते हो, पॉडकास्ट सुनते हो, इनफैक्ट इनकी जो वोकल्स है ना बहुत सही तरीके से मतलब प्रोसेस करता है ये। और सबसे खास बात इसकी ये है कि ये ऑटोमेटिकली पेयर हो जाते हैं, मतलब जैसे ही आपने इसकी मैग्नेट से हटाया और कानों में लगाया ये ऑन हो जाते हैं, बाकी सबको मैनुअली ऑन करना पड़ता है बटन दबा के। तो हजार रुपए में Dizo ने जो पॉसिबल किया है ना, ये मुझे बहुत फैंटेस्टिक बात लगी। और भी अमेजिंग बात है कि ब्लूटूथ 5.3 सपोर्ट करता है और प्राइस के हिसाब से बड़ी बात है। और ऊपर से ये रियलमी की ऐप भी सपोर्ट करता है तो वहां पर ये भी एक एडवांटेज है। और Dizo क्लेम करता है 23 आवर्स का प्ले टाइम इसके अंदर, अच्छा है भाई ये। ऊपर से ऐसा कहना है कि 10 मिनट के चार्ज पे 3 घंटे चल सकते हैं, तो ये भी अच्छी बात है। इनफैक्ट ब्रांड का तो ये भी कहना है कि इसमें नॉइस कैंसिलेशन हमें बहुत अच्छी मिलती है, तो आई थिंक कॉल के टाइम पे बहुत हेल्प करेंगे। वैसे Dizo ने इसके अंदर गेम मोड भी दिया है लो लेटेंसी के लिए, तो ये भी अच्छी चीज है। बट मैं फिर से रिपीट करूंगा, इस neckband का जो साउंड सिग्नेचर है वो बहुत बैलेंस्ड है, जिसको भी लाइक बेस ओवर पावर करता हुआ पसंद नहीं है या फिर बैलेंस साउंड पसंद है, go for it, fantastic product है। और नंबर वन की बात कर लेते हैं, boat rockerz 245 Pro। मैंने हजार रुपए खरीदे हैं और मेरे हिसाब से बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। जैसे कि मैंने Dizo के अंदर बोला था ना कि बैलेंस साउंड करते हैं, अब ये जो है एक्चुअली में एक मसालेदार साउंड सिग्नेचर के साथ आते हैं। इसके अंदर बेस भी हमें मिल जाता है, ऑल राउंडर मैं इसको बोल सकता हूँ, मासिस को पसंद आएगा। और अच्छी बात यह कि इस neckband के अंदर ब्लूटूथ 5.3 भी मिलता है, ENC भी सपोर्ट करता है और ये neckband डुअल पेयरिंग भी सपोर्ट करते हैं, IPX4 rating भी है। और मुझे डिजाइन इनका सच में काफी अच्छा लगा है वैसे तो, लेकिन ये जो ईयरफोन्स का डिजाइन है ना थोड़ा सा कर्व होके नहीं जा रहा, एकदम फ्लैट है, तो कानों में हल्का सा डिस्कम्फर्ट देते हैं, मतलब हो सकता है आपको पसंद ही आए। लेकिन Boat की ना एक अच्छी बात है कि ये बहुत क्लियरली मेंशन करते हैं, जैसे कि यहाँ पर उन्होंने कहा 60% वॉल्यूम पे 20 आवर्स का प्ले टाइम मिलेगा, प्रिसाइज है भाई ये लोग। प्लस इनका ये भी कहना है कि 10 मिनट चार्ज पे 10 घंटे चलेंगे, तो ये फैंटेस्टिक बात है। इनको यूज करने के बाद मैं तो सिंपल सी बात बोलूंगा, ऑलराउंडर है, हज़ार रुपए में तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया है। सबसे अच्छी बात जो साउंड है ना, चाहे उसमें बेस उठा लो, बहुत अच्छा बेस मेंटेन करता है, इसके मिड टोन्स भी बहुत अच्छे हैं, ट्रेबल भी बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करता है। ओवरऑल मेरे को बहुत अच्छे लगे आ रही है। तो ये थे नंबर वन। यहाँ पर लिस्ट खत्म हो जाती है। मुझे बताना कि आप कौन सा इनमें से यूज कर रहे हो या फिर अगर खरीदने की प्लानिंग कर रहे हो तो टॉप थ्री में से आप कौन सा खरीदोगे। और वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आपको पता है लाइक बटन पर आप क्लिक कर सकते हो और सब्सक्राइब करके हमारे TechBarArmy को ज्वाइन कर लो। हम लोग क्वालिटी में बिलीव रखते हैं। अगले मिलते हैं, thanks for watching, bye bye guys.